नमस्कार, स्वागत है आपका ET Now Swadesh पर। मैं हूं आपके साथ पूजा त्रिपाठी और आप देख रहे हैं Good Morning Swadesh. हफ्ते का पहला कारोबारी सत्र और काफी सारे लेटेस्ट डेवलपमेंट देखने को मिले हैं ओवर द वीकेंड. काफी ढेर सारी खबरें हैं और इसके अलावा global market में भी काफी ज्यादा हलचल इस इस वक्त देखने को मिल रही है। आ, आगे हम उसका अपडेट भी लेंगे, लेकिन सबसे पहले नजर डाल लेते हैं एशियाई बाजारों पर। और इस वक्त शुरुआत GIFT nifty की हल्के लाल निशान में आ, होते हुए दिखाई दे रही है। GIFT nifty अगर देखेंगे तो करीब 10 अंक नीचे है, तो यहाँ पर सपाट ओपनिंग GIFT nifty की तरफ से। और अगर बाकी एशियाई बाजारों को देखेंगे तो आज जापान के बाजार तो बंद रहेंगे, आ, लेकिन अन्य global market पर नजर डालें तो हांगकांग के बाजार भी लाल निशान में ही हैं, करीब एक परसेंट नीचे। कोरिया के बाजार हल्के हरे निशान में कारोबार कर रहे हैं, आज वहां पर पॉलिसी बैठक भी होगी तो उस पर भी नजर रहेगी। और इसके अलावा चीन से भी काफी कुछ इंपॉर्टेंट आंकड़े आने वाले हैं इस हफ्ते, तो उस पर भी हमारी नजर रहेगी। तो एशियाई बाजारों में काफी कुछ इवेंट होने वाले हैं इस पूरे वीक, तो वो सभी फोकस में रहेगा। और उसके पहले हम देख रहे हैं कि एक सपाट शुरुआत यहाँ पर एशियन मार्केट की देखने को मिल रही है, लेकिन अन्य global market से संकेत कैसे रहे हैं और पिछला पूरा हफ्ता कैसा रहा और अब इस हफ्ते कौन-कौन से इंपॉर्टेंट इवेंट्स होंगे जहां पर कि आपको नजर रखनी है, ये समझ लेते हैं। हमारे साथ विश्वमोहन जुड़ चुके हैं पूरा अपडेट लेकर global market का। विश्वमोहन, गुड मॉर्निंग, बताइए।
गुड मॉर्निंग पूजा, जैसा आप कह रही थी जापान के बाजार बंद है, लेकिन बाकी बाजारों में आज नरमी दिख रही है। कुछ अहम डेटा आने वाले हैं, जो चाइना के ट्रेड डेटा, इन्फ्लेशन के नंबर है, वो इस हफ्ते पूरे हफ्ते नजर रहेगी। अमेरिकी बाजारों की बात करें तो फ्राइडे का सत्र जो स्क्रीन पर आपको दिखेगा वो यहाँ पर तेजी जरूर दिख रहा है, लेकिन पूरे हफ्ते की अगर बात करें तो पूरे हफ्ते में बाजार काफी कमजोर रहा। नैस्डैक की बात करें तो पिछले हफ्ते करीब सवा तीन परसेंट कमजोर हुआ, डेढ़ परसेंट से ज्यादा की गिरावट एस एंड पी 500 में भी दिखी। और नैस्डैक में गिरावट इसलिए ज्यादा थी क्योंकि टेक्नोलॉजी शेयरों में बहुत ज्यादा दबाव था। एप्पल की बात करें तो पिछले हफ्ते 6% से ज्यादा की गिरावट दिखी थी। अन्य डेटा फ्रंट की बात करते कि डेटा किस तरह के आ रहे हैं। यूएस के जॉब नंबर्स, प्राइवेट सेक्टर के जॉब डेटा थे वो भी अनुमान से काफी बेहतर थे। जो सरकारी जो वहाँ की जो लेबर डिपार्टमेंट है उनके जो आंकड़े आए फ्राइडे को वो काफ़ी मजबूत थे। बाजार को अनुमान था 1,70,000 नौकरी जोड़ने का और 2,16,000 के नंबर आए, वो काफ़ी अनुमान से बेहतर थे। और वही वजह थी कि हमने देखा कि, अ, जो US ten year bond yield थे उसमें भी तेजी देखने को मिली। बेरोजगारी दर की बात करें तो ये भी 3.7% पर है, तो ये भी काफ़ी बेहतर नंबर्स है। और अब बाजार यही अनुमान लगा के चल रहा है जो मार्च की बैठक होगी वहां पर हो सकता है कि ब्याज दरों में कटौती ना हो, मई तक इंतजार करना पड़े। कुछ अहम ट्रिगर है इस हफ्ते के, उसमें जो गुरुवार को यूएस सीपीआई रिटेल महंगाई के नंबर्स आएंगे, फ्राइडे को पीपीआई के नंबर आएंगे और फ्राइडे को ही रिजल्ट सीजन का भी आगाज हो जाएगा जहां पर ब-, कई सारी दिग्गज कंपनियां अमेरिका में अपने रिजल्ट्स जारी करने वाली हैं। तो ये पूरा हफ्ता ही काफी अहम रहने वाला है। कुछ अन्य संकेतों की बात करें तो कच्चा तेल अठहत्तर डॉलर के ऊपर है, यूएस, अ, में रिकॉर्ड उत्पादन से ऊपरी स्तरों पर दबाव बन रहा है, लेकिन खाड़ी देशों के तनाव से सपोर्ट भी मिल रहा है, तो एक स्थिरता वहां पर दिख रही है। कॉमेक्स पर गोल्ड दबाव दिखा था पिछले हफ्ते, 2050 डॉलर के आसपास कॉमेक्स पर गोल्ड है और डॉलर इंडेक्स अभी भी 102 के ऊपर बना हुआ है। US ten year bond yield चार परसेंट के ऊपर वापस से जाकर टिक गया है। तो ये कुछ अहम ट्रिगर है। बाजार को अगर आज देखें ओवरऑल अगर आप समझे तो बहुत ज्यादा साफ संकेत नहीं है, नरमी के ही संकेत ज्यादा दिख रहे हैं पूजा आज।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया विश्वमोहन आपका ये पूरा अपडेट देने के लिए। तो आज global market से तो हल्की नरमी का ही संकेत है, क्योंकि बॉन्ड मार्केट देखिए वहां पर तेजी आई है और काफ़ी समय बाद हमने दे, हम देख रहे थे कि चार परसेंट के नीचे बॉन्ड यील्ड्स फिसल चुके थे, काफ़ी समय तक वो बरकरार रहे, स्टेबल रहे। लेकिन अब जिस तरीके से यूएस में लेबर मार्केट के डेटा एक के बाद एक आ रहे हैं, मजबूत आ, आ, लेबर मार्केट अभी भी दिखाई दे रही है, इकोनॉमी की हालात मजबूत है। उसके बाद हमने बॉन्ड यील्ड्स भी ऊपर देखे, क्योंकि कहीं ना कहीं अब बाजार में अटकलें लग रही हैं कि 2024 में जो रेट कटौती की बात हो रही थी, अर्ली महीनों में ही ये शुरुआती रेट कट की बात हो रही थी, अब उसकी संभावना कहीं ना कहीं कम होते हुए नजर आ रही है। तो ब्याज दरों में को लेकर, कटौती को लेकर अनिश्चितता है, इसकी वजह से हम देख रहे हैं कि इस वक्त यूएस मार्केट में हल्की नरमी है, उसका असर हम बॉन्ड मार्केट और डॉलर पर भी देख रहे हैं और एशियाई बाजारों में भी यहाँ पर सुस्त कारोबारी होता हुआ दिखाई दे रहा है। हालांकि ये पूरा हफ्ता काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, काफ़ी सारे नतीजे और आंकड़े भी आएंगे जिस पर कि हमारी नज़र होगी। लेकिन आगे बढ़ते हैं और अब एफ आईज और डी आईज के आंकड़े भी देख लेते हैं, उसके बाद हम समझेंगे कि आज भारतीय बाजारों के लिए सेटअप कैसा है। एफ आईज की लगातार दूसरे दिन हमने कैश मार्केट में खरीदारी देखी और शुक्रवार के दिन भी तीन हजार, माफ कीजिएगा, शुक्रवार के दिन भी करीब 1690 करोड़ की खरीदारी हुई है और दो दिनों में ही करीब 3200 की खरीदारी एफ I Is कर चुके हैं। तो यहाँ से संकेत अच्छे दिखाई दे रहे हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ घरेलू निवेशक बिकवाली करके चल रहे हैं और कैश मार्केट में अभी तक करीब करीब 3500 करोड़ की बिकवाली यहाँ पर देखने को मिली। इसके अलावा इंडेक्स फ्यूचर की बात करें तो चार सौ पचासी करोड़ की खरीदारी का आंकड़ा है। इंडेक्स ऑप्शन में छब्बीस हजार पच्चीस करोड़ की खरीदारी का आंकड़ा है। तो एफ आईज और डी आई से संकेत थोड़े बेहतर दिखाई दे रहे हैं। लेकिन आज के लिए अहम लेवल्स कौन से होंगे nifty और बैंक nifty के लिए, ये भी एक बार समझ लेते हैं। हमारे साथ फोन लाइन पर अंश जुड़ चुके हैं आ, पूरा अपडेट लेकर। अंश, गुड मॉर्निंग, बताइए आज nifty और बैंक nifty के लिए अहम स्तर कौन से होंगे?
जी गुड मॉर्निंग। तो nifty का फ्राइडे का मूव देखे तो हल्की तेजी तो ज़रूर नजर आई थी, लेकिन इंडेक्स वापस 21,500 से 21,800 का जो ये 300 पॉइंट का रेंज है उसके बीच में ही क्लोज हुआ। इसके चलते हम सपोर्ट देखें तो पहला सपोर्ट 21,630 पर नजर आ रहा है, जो कि पिछला सेशन का लो भी था, जहां से अच्छी खरीदारी दिखी थी। वहां से नीचे खिसका तो दूसरा अहम सपोर्ट हमें 21,500 का नजर आ रहा है, जो कि कंसोलिडेशन का लोअर रेंज भी है। रेजिस्टेंस देखें तो पहला रेजिस्टेंस हमें 21,800 का दिख रहा है, जो कि कंसोलिडेशन का अपर रेंज है, और वहां से ऊपर गया तो दूसरा साइकोलॉजिकल मार्क जो है 22,000 का वहाँ पे अहम रेजिस्टेंस देख सकते हैं। nifty बैंक की बात करें तो यहाँ हमें पहला सपोर्ट 47,800 का नजर आ रहा है, जो कि 20 डीएमए का लेवल भी है। तीन सेशन से एक्चुअली nifty बैंक 20 डीएमए पे सपोर्ट लिया जा रहा है, तो ये एक अहम सपोर्ट जैसे देख सकते हैं। यहाँ से नीचे फिसला तो 47,400 का दूसरा अहम सपोर्ट हम देख सकते हैं। ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस देखें तो 48,300 का एक पहला रेजिस्टेंस देख सकते हैं, जो एक्चुअली कहाँ पे जहाँ पे क्लोज हुआ वहाँ से बहुत ही पास का लेवल है ये। वहाँ से ऊपर गया तो दूसरा अहम लेवल हमें 48,650 का देख सकते हैं रेजिस्टेंस के लिए, जो कि रिकॉर्ड हाई लेवल के आसपास का ही है।
हम्म बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया अंश आपका ये रेंज समझाने के लिए। तो nifty के लिए अहम रेंज जो इस वक्त निकल कर आ रही है वो 21,800, जो कि लेवल हमने शुक्रवार को भी इसके आसपास बाजार को ट्रेड होते हुए देखा। और नीचे की तरफ अहम सपोर्ट जो इस वक्त निकल कर आ रहा है वो है 21,500 के आसपास के, उसके ऊपर 21,630 का। और बैंक nifty के लिए अब जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट आ रहा है वो है 47,800 से 47,400 का। ऊपर ऊपर की तरफ हाइज भी यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। तो एक रेंज है, शुक्रवार के दिन भी हमने देखा था कि उतार चढ़ाव बना हुआ था, लेकिन एक रेंज में ही कारोबार होते हुए नजर आया। nifty और बैंक nifty के लिए ये लेवल्स आप ध्यान में रखिए, लेकिन इसे ट्रेड कैसे करें ये भी एक बार समझ लेते हैं। हमारे साथ फोन लाइन पर नितिलेश पावस्कर जुड़ चुके हैं। Nitilesh, thank you so much समय देने के लिए सुबह सुबह। बताइए सबसे पहले तो nifty और बैंक nifty के बारे में बताइए, वहां पर ट्रेड आज कैसे लें?
Good morning. देखो, मार्केट अभी एक टाइट रेंज में चल रहा है। nifty की अगर हम लोग बात करें कि मार्केट में 21,730 से लेके 21,780 एक ऊपर के साइड में रेजिस्टेंस है, ये अगर क्रॉस कर देता है तो यहाँ पे लॉन्ग ट्रेड इनिशिएट करके चल सकते हैं। 21,900 से लेके 22,000 आपका इनिशियल टारगेट हो सकता है, लेकिन लोअर एंड पे एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन मुझे लग रहा है 21,650। इस लेवल को मार्केट अगर ब्रेक डाउन कर देता है तो 21,550 और 21,500 ये लोअर लेवल में टारगेट हो सकते हैं। देखो, बड़ा मूवमेंट 22,000 के ऊपर ही हमें देखने को मिलेगा या फिर 21,500 ब्रेकडाउन होने के बाद हमें पैनिक सेलिंग देखने को मिल सकता है। तो जब तक ये मेजर लेवल ब्रेकआउट नहीं होते तब तक कोई भी ट्रेड बड़े ट्रेड के लिए प्लान ना करे। अगर बैंक nifty की बात करें तो बैंक nifty में हायर लेवल के ऊपर एक रेजिस्टेंस है 48,300 से लेके 48,400। ये लेवल का अगर रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट आ जाता है तो बैंक nifty के ऊपर मेरा व्यू जो होगा वो काफी बुलिश होगा। 48,300, 48,700 से लेके 49,000 ये टारगेट तक मार्केट चल सकता है। लेकिन अगर 47,900 ये लेवल ब्रेकडाउन हो जाता है तो नीचे में एक बार के लिए हम लोग 47,500 को फिर से टेस्ट करते हुए नजर आएंगे। लेकिन 47,500 अगर आवरली बेसिस के ऊपर ब्रेकडाउन हो जाता है फिर से 46,800, 46,500 ये लो, ये लेवल लेवल्स भी देखने को मिल सकते हैं।
हम्म ठीक है तो ये है सलाह nifty और बैंक nifty के लिए। तो नितिलेश स्टॉक स्पेसिफिक आइडियाज़ क्या होंगे आज के लिए?
देखो, दो स्टॉक स्पेसिफिक आइडिया हो गए। मुझे लग रहा है कि यहाँ पे मार्केट में मिक्स सिनेरियो है। फार्मा में मुझे लग रहा है कि हायर लेवल से एक प्रॉफिट बुकिंग हमें देखने को मिली थी फ्राइडे के सेशन में और आज भी कंटिन्यू हो सकती है। तो सन फार्मा में सेल जाना पसंद करूंगा। तेरह सौ पाँच के आसपास अगर मिलता है तो यहाँ पे बिकवाली करके चलना है। तेरह सौ पंद्रह रुपये स्ट्रिक्टली स्टॉप लॉस मेंटेन करना है। बारह सौ नब्बे से लेके बारह सौ अस्सी हमारे इनिशियल लेवल का टारगेट होगा। दूसरा जो काउंटर होगा वो कैनफिन होम फाइनेंस का होगा। कैनफिन में अगर हम लोग देखेंगे तो लोअर लेवल से अच्छा खासा रिकवरी तो देखने को मिला था, लेकिन हायर लेवल के ऊपर सस्टेन नहीं हो रहा है। तो 780 के आसपास अभी इसने क्लोजिंग दिया है, तो अगर ये 785 इसका जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है आवरली बेसिस के ऊपर, इसके ऊपर निकलता है तो 780 के स्टॉप लॉस के साथ हम लोग इसमें लॉन्ग चलेंगे। 795 से लेके 805 ये हमारा टारगेट हो सकता है। अगर 805 के ऊपर निकलता है तो इस ट्रेड को पोजिशनल करके आप 850 का टारगेट भी प्लान कर सकते हो।
ओके थैंक यू नितिलेश समय देने के लिए और ये रणनीति सुझाने के लिए। तो कैनफिन होम्स में खरीदारी की सलाह कंडीशनल कॉल है, सात सौ पचासी के ऊपर निकले तब यहाँ पर खरीदारी कीजिए और सन फार्मा में बिकवाली की सलाह है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं खबरों वाले शेयर्स की। हमारे साथ शरद जुड़ चुके हैं मुंबई स्टूडियो से। शरद, गुड मॉर्निंग। सबसे पहले तो क्वार्टर थ्री अपडेट से शुरुआत कीजिए।
बिल्कुल, कंजम्पशन नेम्स जो है largely weak set of numbers देखने मिले हैं और ऑफ कोर्स देख रहे हैं कि ये पेन जो है मैरिको में भी देखने मिला है। डोमेस्टिक मार्केट्स की वॉल्यूम्स की बात करें तो लो सिंगल डिजिट्स में आया है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। और अगर बात करते हैं पैराशूट कोकोनट ऑयल की तो यहाँ पे भी जो है low single digit volume growth दिखने मिली है। वही जो है जीसीपीएल में हमने देखा कमज़ोर नतीजे आए हैं, अनुमान से कम, और जो ऑर्गेनिक बिजनेस डिलीवरी की ग्रोथ है वो भी मिड सिंगल डिजिट में आई है, यानी कि आप कह सकते हैं तीन से लेकर छः परसेंट तक। हालांकि टाइटन की बात करें तो ये एक आउटलायर रहा है, बहुत अच्छे नतीजे देखने मिले, स्ट्रॉन्ग सेट ऑफ नंबर्स आए हैं, बीस परसेंट के ऊपर जो है इनका कंसोलिडेटेड रेवेन्यू ग्रोथ आया है और लगभग नब्बे स्टोर्स की एडिशन भी हुई है। और याद रखिए क्यू थ्री जो है जनरली ज्वेलरी कंपनीज के लिए अच्छा भी होता है operationally wise. Bank of Baroda के largely weak set of numbers आए हैं, जो अनुमान था उससे थोड़े कम आए हैं। वही अगर एडवांसेज या रिटेल एडवांसेज और डोमेस्टिक एडवांसेस दोनों ही आंकड़े थोड़े वीक आए हैं। वहीं अगर अदानी विलमार की बात करें तो यहाँ भी थोड़े से वीक सेट ऑफ नंबर्स देखने मिले। एडिबल सेगमेंट में लगभग फ्लैटिश वॉल्यूम ग्रोथ आया है। यूनियन बैंक के largely inline set of numbers आए हैं। और टाटा स्टील के अगर प्रोडक्शन के बारे में बात करें तो यहाँ पे जो है ऑलमोस्ट देख सकते हैं कि छः परसेंट का सीक्वेंशियल और ईयर ऑन ईयर बेसिस दोनों में बढ़ोतरी देखने मिली है। हालांकि ये इनलाइन सेट ऑफ नंबर्स कहेंगे, इनलाइन टू गुड कह सकते हैं। और नायका एक और कंजम्पशन नाम है, यहाँ पे भी वीक सेट ऑफ नंबर्स आए हैं। अब देखिए कंज्यूमर डिस्क्रिशनरी जो है यहाँ पे हिट किया है और सारे ट्रेंड में हमने देखा है कि यहाँ पे वीक क्यू थ्री नंबर्स देखने मिल रहे हैं। और एक्सपेक्ट करें कि जो नेट सेल्स वैल्यू है वो मिड ट्वेंटी लेवल्स पे जो है ग्रो कर सकता है और जो बीपीसी सेगमेंट है उसमें भी जो है मिड ट्वेंटीज़ की जो ग्रोथ है उसमें जो है अनुमान रह सकता है। तो ये ओवरऑल जो है कंजम्पशन पैक टाइटन को छोड़ के वीक आए हैं और बाकी सब inline to good numbers देखने मिले हैं।
ओके, तो बाकी सब नंबर्स तो इनलाइन ही थे, लेकिन कंजम्पशन पैक में बात करेंगे तो ज़्यादातर नंबर्स कमज़ोर थे, लेकिन टाइटन ने आउट परफॉर्म किया है इस बीच। काफ़ी स्ट्रॉन्ग अपडेट टाइटन की तरफ से निकल कर आए हैं, तो यहाँ पर हमारी नज़र होगी। तो ये तो बात हुई क्वार्टरली अपडेट की, लेकिन इसके अलावा शरद खबरों वाले शेयर्स भी बताइए।
पूजा, तो सबसे पहले याद रखिए आज दो अहम बाईबैक होने वाले, एक तो ऑफकोर्स बड़ा बाईबैक रहेगा बजाज ऑटो का, दूसरा रहेगा चंबल फर्टिलाइजर्स का। तो इन दोनों स्टॉक्स को ज़रूर अपने नज़र में रखिएगा। ओएनजीसी का पॉजिटिव न्यूज़ फ्लो देखने मिल सकता है, जहां पे वो अपनी पहला ऑयल प्रोडक्शन जो है केजी जो 98 बाई 2 ब्लॉक है वो अपनी स्टार्ट करने वाले प्रोडक्शन से, तो इसके कारण स्टॉक में पॉजिटिव रिएक्शन देखने मिल सकता है। तीसरा स्टॉक जो फोकस में रहेगा वो है जीएमआर एयरपोर्ट्स। यहाँ पे उनको एक फेवरेबल आर्बिट्रल ऑर्डर आया है, जहाँ पे उन्हें जो है मंथली एनुअल फीस जो पहले देनी थी एआई को कोविड के समय में, अब उसको जो है वापस करने का, रिफंड देने का जो है ट्रिब्यूनल ने फैसला लिया है। Federal bank slight negative reaction देखने मिल सकता है स्टॉक में। यहाँ पे आरबीआई ने कहा है बैंक को कि दो और नाम दें एमडी और सीईओ के पद पे। बैंक ने लिखा था कि वो एक्सटेंशन कराना चाहते थे एग्जिस्टिंग एमडी सीईओ श्याम श्रीनिवासन को अगले दो साल के लिए। अब जो बात करता हूँ स्वान एनर्जी के लिए, ऑफ कोर्स रिस्ट्रक्चरिंग वाली कंपनी थी और यहाँ पे स्पेशल सिचुएशन प्ले था। इंपॉर्टेंट ब्लॉक डील हुआ, अबुला इन्वेस्टमेंट फंड ने बिकवाली की 160 करोड़ रुपए के शेयर्स की, लेकिन जो अब्जॉर्प्शन हुई है वहाँ पे दिग्गज एफआईज देखने मिले, जैसे कि सोसाइटी जनरल और बंधन म्यूचुअल फंड ने जो है ओवरऑल अब्जॉर्ब किया है। और याद रखिए तीन दिन पहले ही उन्होंने जो है मैनेजमेंट भी संभाल ली थी रिलायंस नवल के लेके, तो ये एक स्पेशल सिचुएशन स्टॉक है जो आपके रडार में होना चाहिए। और आखिरी स्टॉक रहेगा श्याम मेटालिक्स, हमारे खबर पे मुहर लगी है। क्यूआईपी इश्यूज की जो है अलॉटीज आ गए हैं, लगभग 1400 करोड़ तो वो रेज किए हैं, लेकिन जो बड़े दिग्गज इन्वेस्टर्स आए हैं वो इंक्लूड करते हैं सिटी ग्रुप, मॉर्गन स्टैनली और बड़े-बड़े domestic mutual fund houses.
Okay, thank you Sharad आपका ये पूरा अपडेट देने के लिए। तो श्याम मेटेलिक्स हमने आपको पहले ही जानकारी दे दी थी क्यूआईपी से जुड़ी और उस पर मुहर लग चुकी है और इसमें सिटी ग्रुप, मॉर्गन स्टैनली जैसे बड़े इन्वेस्टर्स का नाम भी सामने निकल कर आया है। इसके अलावा बजाज ऑटो और चंबल फर्टिलाइजर जैसे स्टॉक्स भी फोकस में रहेंगे आज बायबैक की खबर के चलते, इस पर आप नजर रखिए। स्वान एनर्जी, ओएनजीसी, जीएमआर एयरपोर्ट और फेडरल बैंक जैसे स्टॉक्स भी फोकस में रहेंगे आज खबरों के चलते और उसका पूरा एनालिसिस भी शरद आपको अभी करके बता देते हैं। इसके अलावा क्वार्टरली अपडेट से जुड़ी भी कंपनियां आज काफ़ी सारी आई हैं। तो ओवर द वीकेंड हमने देखा क्वार्टरली अपडेट और ढेर सारे ब्लॉक डील्स भी यहाँ पर देखने को मिली हैं, तो उससे जुड़े जो खबर है वो आज फोकस में रहेंगी। है ब्रोकरेज हाउस की रिपोर्ट की कहाँ पर नजरें होंगी बताने के लिए जुड़ गए हैं गौरव। गौरव बताइए।
तो सबसे पहले हम बात करते हैं टाइटन की। तो टाइटन के नंबर्स अगर हम नंबर्स की बात करें तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहे हैं, 23 परसेंट वाई वाई ग्रोथ है और ये जो 20 परसेंट से ज़्यादा ग्रोथ है वो फोर्थ क्वार्टर के लिए उन्होंने कंटिन्यू रखा है और इसी के चलते हुए मॉर्गन स्टैनली ने अपना मेंटेन किया है इक्वल वेट का रेटिंग और टारगेट प्राइस दिया है three thousand one hundred and ninety rupees, जहाँ पे एच एस बी सी ने अपना बाय रेटिंग मेंटेन किया है और टारगेट प्राइस जो है वो बढ़ा के फोर थाउजेंड एंड टू हंड्रेड का किया है। अगला स्टॉक हमारे पास है वो है गोदरेज कंज्यूमर्स, जहाँ पे हमें कहीं पे वीक सेल्स देखने को मिले बट कहीं पे वो इनलाइन थे। अ, इंडिया का ऑर्गेनिक ग्रोथ भी कहीं पे वीक था बट उनका उसके अलावा एबिटा मार्जिन कहीं पे बढ़ने की आशंका है और इसके चलते हुए हमें यहाँ पे भी मॉर्गन स्टैनली का एक ओवरवेट देखने को मिल रहा है, जहाँ पे उनका टारगेट प्राइस है one thousand and seventy two rupees का, जहाँ पे सी एल एस ए ने सेल रेटिंग देके रखा है और टारगेट प्राइस दिया है nine hundred and thirty six rupees का। उसके अलावा हमारे पास है अदानी विलमार, जहाँ पे नुवामा का मानना यह है कि एफ एम सी जी के वॉल्यूम्स तो काफ़ी अच्छे थे और आगे जाके ब्रांडेड ऑयल और फूड में भी कहीं पे अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला है फेस्टिव सीजन को चलते हुए और इसीलिए उन्होंने अपना बाय रेटिंग मेंटेन रखते हुए टारगेट प्राइस जो है वो फाइव हंड्रेड एंड फिफ्टीन रुपीज़ का दे रखा है। कल्याण ज्वेलर्स ने भी अपने नंबर्स दे रखे हैं क्यू थ्री अपडेट्स के और उसके जैसे वो जो नंबर्स है वो कहीं पे काफ़ी इनलाइन थे जो एक्सपेक्टेशन थे उससे और रादर कहीं पे ज़्यादा अच्छे थे। एसेट लाइट मॉडल जो है उन लोग का एक्सपांशन का वो कहीं पे काफ़ी अच्छे तरह से प्ले आउट कर रहा है और इसीलिए एच एस बी सी का मानना यह है कि स्टॉक प्राइस जो है वो फोर हंड्रेड रुपीज़ का टारगेट कहीं पे रीच आउट कर सकता है इन नियर टर्म। अगली अगर हम बात करें तो वो है I R C T C, जहाँ पे वंदे भारत की अपॉर्चुनिटी की वजह से ये स्टॉक जो है वो काफ़ी फोकस में रहा है और इसी के चलते हुए इन्वेस्टेक का मानना यह है कि आगे जाके 1400 करोड़ का एबिटा अपॉर्चुनिटीज़ आने की आशंका है और इसीलिए उन्होंने टारगेट प्राइस जो है वो बढ़ा के वन थाउजेंड एंड एटी रुपीज़ करके रखा है और बाय रेटिंग उनका बरकरार रखा है। अगर हम एल आई सी की भी बात करें तो भी एम के का मानना यह है कि कहीं पे ग्रोथ रिवाइवल जो है वो हमें एफ वाई ट्वेंटी फाइव में देखने की काफ़ी आशंका है और जो फेयर वैल्यू में हिट आने वाला था वो कहीं कहीं पे काफ़ी लिमिटेड रहा है और इसीलिए उन्होंने टारगेट प्राइस बढ़ा के नाइन हंड्रेड एंड सेवेंटी five rupees का किया है। और लास्ट हमारे पास है सूला वाइन्स आज के लिए, जहाँ पे सी एल एस ए का मानना यह है कि गवर्नमेंट महाराष्ट्र ने जो सब्सिडी है वो फिर से पाँच साल के लिए आगे बढ़ा के रखी है और इसीलिए कहीं पे जो कंसर्न्स थे इन्वेस्टर्स के वो कहीं पे हटते हुए देखने को नजर आ रहा है और इसी के चलते हुए वॉल्यूम्स भी कहीं पे हमें अपटिक देखने को मिल सकता है और इसीलिए उन्होंने अपना टारगेट जो है वो आउट परफॉर्म से अपग्रेड करके बाय रेटिंग पे दिया है और प्राइस जो है वो भी 863 का देखे रखा है। तो इसी के चलते हुए ये स्टॉक्स पे हमें नज़र रखने की काफ़ी ज़रूरत है।
हम्म ठीक है, तो ये कुछ स्टॉक्स होंगे जो कि आज फोकस में रहेंगे इन रिपोर्ट्स के चलते। थैंक यू गौरव आपका ये पूरा एनालिसिस करने के लिए। तो टाइटन पर आज ज़रूर नज़र रखिए क्योंकि आज खबर भी है, क्वार्टरली अपडेट काफ़ी स्ट्रांग आए हैं और ब्रोकरेज हाउस के रडार पर भी है ये स्टॉक। मॉर्गन स्टैनली ने तीन हज़ार एक सौ नब्बे रुपये प्रति शेयर का लक्ष्य दिया और एचएसबीसी ने भी यहाँ पर खरीदारी की राय दी है, टारगेट प्राइस भी बढ़ा दिया, तीन हज़ार नौ सौ से बढ़ाकर चार हज़ार दो सौ का कर दिया है। तो टाइटन फोकस में रहेगा। गोदरेज कंज्यूमर पर नज़र रखिए, यहाँ पर भी एक हज़ार बहत्तर का लक्ष्य दिया है और इसके अलावा काफ़ी सारी रिपोर्ट्स गोदरेज कंज्यूमर पर भी निकल कर आई है और मैरिको भी आज फोकस में रहेगा। तो आज हम देख रहे हैं कंजम्पशन स्पेस काफ़ी ज़्यादा फोकस में रहने वाला है क्वार्टरली अपडेट और ब्रोकरेज रिपोर्ट्स के चलते। चलिए अब आगे बढ़ेंगे और बात करते हैं Commodity Market की। हमारे साथ रवि देवरा जुड़ चुके हैं फोन लाइन पर। रवि गुड मॉर्निंग, बताइए आज Commodity Market में कैसे ट्रेड करें? शुरुआत सोने चांदी से करिए। रवि आप सुन पा रहे हैं हमें? चलिए रवि से संपर्क नहीं हो पा रहा है, लेकिन हमें उनकी रणनीति मिल चुकी है, वो आपके सामने रख देंगे क्विकली। तो पहले तो सोने चांदी से शुरुआत करें तो चांदी में वो खरीदारी करने की सलाह दे रहे हैं, क्योंकि शुक्रवार के सेशन में भी हमने देखा था कि हल्की मजबूती थी चांदी में, सोना हालांकि दूसरी तरफ कमज़ोर था, लेकिन चांदी में आप यहाँ पर बाइंग करके चल सकते हैं, वो ज़्यादा बेहतर नज़र आ रहा है ट्रेड के लिए। इकहत्तर हज़ार सात सौ बीस के पास आप खरीदारी करिए सिल्वर में, टारगेट बहत्तर हज़ार पाँच सौ का और स्टॉप लॉस इकहत्तर हज़ार तीन सौ का होगा सिल्वर पर। और क्रूड की बात करें तो यहाँ पर भी तेज़ी करने की सलाह है, 6240 के लिए स्टॉप लॉस होगा 6048 का, ये सलाह है Commodity Market में। चलिए फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। एक।